वेक्टर बाय नमबर के हम आपसे बात करते हैं देखिए जो नमबर मैंने यहापे लिखा हुआ ना यह जो लफ मैंने वर्ड लिखा है नमबर का मतलब होता है स्केलर क्योंकि जितने भी नमबर हैं 2, 4, 8, 10 कोई भी नमबर है उस नमबर के कोई डिरेक्शन नहीं होती इसलिए नमबर क्या होते हैं स्केलर होते हैं तो आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं किसी वेक्टर को नमबर से मल्डिप्लाय करना या किसी वेक्टर को किसी स्केलर से मल्डिप्लाय करना तो अब इस बात का मतलब क्या है इस बात का मतलब बड़ी सिम्पल सी छोटी सी बात है मैं आपको समझा रहेता हूँ देखिए फर्स करेंगे मेरे पास एक वेक्टर है और ये वेक्टर है मेरे पास वेक्टर A और मैं जनाबे आली मुझे वो कहता है आप 2A की वैल्यू बताएए कि 2A क्या होगा ठीक है तो मुझे नजर आ रहा है कि जो वेक्टर A है वो एक नंबर 2 से मल्टिप्ला हो रहा है तो जब भी कुई नंबर किसी वेक्टर से मल्टिप्ला होगा अब ये जो वेक्टर एशपोस करें इस vector का magnitude कितना है, मेरे पस 5 है तो number है, वो number से ही multiply होगा यानि ये जो 2 है, ये vector A का जो magnitude है उससे multiply होगा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये रहा मेरे पास answer किसका 2A vector का जो कितना है, 10 है यानि 2 multiply होगा, vector A के magnitude से तो 10 बन गया मेरे पास यह बास समझ में आ रही है तो जब भी कोई number या कोई scalar किसी vector से multiply होता है तो vector के magnitude से multiply होता है तो magnitude increase कर जाता है अब दो बाते हैं जो multiply होने वाला number है अगर वो positive number है जिसना मैंने इस case में लिया हुआ है तो vector की magnitude तो increase करता है लेकिन direction सेम रहती है देख लेए, arrow सेम है लेकिन क्या होगा अगर मेरे पास यह जो number है यानि माइनस 2 होता और मैं इसको vector A से multiply करता है तो तब क्या होता तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि किसी vector का magnitude है वो negative नहीं होता तो यह जो minus 2 है यह जब 5 से multiply होगा तो यह बन जाएगा minus 10 तो यह तस्वीर कुछ ऐसे बननी चाहिए कि magnitude तो increase करेगा यानि magnitude कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा minus 2 A है लेकिन चुके vector से पहले negative लग चुका है तो negative मैं आपको पहले बता चुका हूँ opposite direction को represent करता है तो अब आप arrow इस तरफ बना दोगे बस यह मतलब है तो अगर कोई negative number किसी vector से multiply होता है तो उसका magnitude तो increase करता है लेकिन direction opposite हो जाती है because of this negative sign और अगर multiply होने वाले number positive है तो magnitude increase तो करता है लेकिन direction सेम रहती है तो यह मतलब है multiplication of vector by our numbers